Hello friends, I am Neeru and most welcome to my channel Beauty and Hairstyles. Friends, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ अपनी मास्टर क्लास की नेक्स्ट क्लास की Foundation Mixing में पिगमेंट्स का क्या काम है और Colour wheel के अकॉर्डिंग, वही आप बार बार पूछते हैं हम Colour wheel के अकॉर्डिंग मिक्सिंग कैसे है, किस तरह से करनी है, Colour wheel क्यों ज़रूरी है, क्या काम है Foundation Mixing में और जो हमारे पिगमेंट्स होते हैं उनका क्या काम है। क्या सिर्फ pigment हमारे डार्क सर्कल्स, हमारे पिंपल्स, हमारी प्रॉब्लम्स, पिगमेंटेशन, क्या सिर्फ इन्हीं चीज़ों को हाइड करने के लिए यूज़ किए जाते हैं और किसी चीज़ के लिए यूज़ नहीं होते? तो ये बहुत गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है। पिगमेंट्स का प्रॉब्लम को हाइड करने के अलावा भी बहुत सारे काम होते हैं जो कि Foundation Mixing में भी होगा। तो Foundation Mixing जब हम करते हैं तो हमने क्या किया कि आपने स्किन टोन के foundation की शेड बनाने की कोशिश करते हैं। Foundation Mixing यही है कि हमने अपने स्किन टोन की, जो हमारी स्किन टोन है, इसकी शेड को प्रिपेयर करना है। अगर हमारे पास एग्जैक्ट शेड नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम foundation को मिक्स, हम क्या करते हैं, दो foundation लेते हैं, उन्हें मिक्स कर लेते हैं। पर क्या Foundation Mixing इतनी ईजी है, इतनी आसान है कि हमने दो foundation लिए, मिक्स किया और यूज़ कर लिया? जी नहीं, इसमें हमें पिगमेंट्स ऐड करने पड़ते हैं। किसके अकॉर्डिंग? अंडरटोन के अकॉर्डिंग। अगर आपने पिछली क्लास नहीं देखी Foundation Mixing के रूल की क्लास, तो वो ज़रूर देख लें, क्योंकि अगर वो क्लास आप देखोगे तो रूल का आपको पता चल जाएगा। अगर आपको रूल पता लग गया तो आपको ये वीडियो समझना आसान हो जाएगा कि क्यों हमने कौन सा pigment क्यों यूज़ करना है और क्यों मिक्स करना है, क्योंकि रूल जो है मैंने प्रॉपरली पिछली क्लास में समझा चुकी हूँ। एक ओवरव्यू देख लेते हैं हम इसका। वार्म कलर में वार्म कलर ऐड करोगे तो वार्म मिलेगा, वार्म में कूल ऐड करोगे तो न्यूट्रल मिलेगा, वार्म में डबल कूल ऐड करोगे तो कूल मिलेगा। ठीक है, अब पूरी क्लास, पूरी डिटेल ना पिछली क्लास में दी हुई है, जो लास्ट क्लास हमने मास्टर makeup मास्टर्स makeup की की थी ना, उसमें मैंने पूरा इसको एक्सप्लेन किया था कि किस तरह से, तो उसके अकॉर्डिंग देखना। अब सपोज़ कीजिए, चलो हम अपने foundation पे आते हैं। अब सपोज़ करें कि आपने दो foundation लिए, एक लिया है वार्म अंडरटोन का, एक लिया है कूल अंडरटोन का। अब आपने उन दोनों को मिक्स किया और मिक्स करके एक शेड बना ली, एग्जैक्ट आपके स्किन की शेड आपके पास आ गई। क्या वो यूज़ करने के लायक है? जी नहीं, अभी वो आप उसे यूज़ नहीं कर सकते। क्यों? देखिए आपने क्या किया है, एक वार्म foundation में एक कूल foundation ऐड कर दिया। मैंने आपको रूल के क्या बताया था कि अगर वार्म में कूल को ऐड करते हैं तो जो हमारे पास मिक्सिंग के बाद जो चीज़ बनेगी, जो foundation बनेगा, वो न्यूट्रल बनेगा, ना तो वो वार्म होगा ना वो कूल होगा।
तो अब आपने क्या करोगे इस केस में, न्यूट्रल foundation बन गया। अब आपने इस केस में क्या करना है, वो जो न्यूट्रल है ना, उस न्यूट्रल में आपको एक pigment ऐड करना है। अब ये कौन सा pigment ऐड करना है, अब देखिए हमारे पास अलग अलग तरह के pigment होते हैं। ये देखिए, जैसे ये ग्रीन है, ये पर्पल है, ये येलो है, ठीक है ना, और ये हमारे पास ऑरेंज कलर करेक्टर है, ये हमारे कंटोर्स की शेड है। तो हमने क्या करना है कि अगर आप, अगर आपका क्लाइंट वार्म अंडरटोन का है तो आपको हल्का सा येलो pigment उसमें ऐड करना है, अगर वो वार्म अंडरटोन में है। अगर वार्म अंडरटोन में है तो वार्म ही कलर उसमें ऐड करोगे। अब कितना ऐड करना है, सपोज़ कीजिए एक पानी की जो बूंद होती है ना, उतना ऐड करना है, बहुत ही कम क्वांटिटी में। अगर आपका क्लाइंट कूल अंडरटोन का है तो आप पर्पल उसमें हल्का सा ऐड कर दोगे तो वो कूल शेड में आ जाएगा। अगर आपके पास एग्जैक्ट foundation है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपके पास स्किन टोन के अकॉर्डिंग, आपके पास अंडरटोन के अकॉर्डिंग आपके पास एग्जैक्ट foundation है तो आपको कुछ मिक्स नहीं करना है, कुछ ऐड नहीं करना है। अब दूसरा केस ले लेते हैं। अगर आपके पास सिर्फ वार्म foundation है, आप कूल अंडरटोन के हो, तो क्या करना है। अब आपके पास वार्म अंडरटोन का foundation है, आपको उसमें कूल अंडरटोन के आप हो तो आप उसमें कूल कलर ऐड करोगे। कूल कलर कौन सा है? ब्लू कलर, ठीक है। कूल कलर कौन सा है? Blue colour. उसमें ब्लू कलर ऐड कर दोगे तो वो जो है ब्लू थोड़ा सा ज़्यादा करना है, ठीक है ना, थोड़ा सा यानी कि एक ड्रॉप से हल्का सा ज़्यादा ऐड करोगे ना तो वो कूल हो जाएगा और आप उसे यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट एक और केस ले लेते हैं। आप सपोज करें कि आप कूल अंडरटोन के हो, आपको वार्म शेड चाहिए, तो आप क्या करोगे, वार्म अंडरटोन का foundation चाहिए तो उसमें क्या करो, हल्का सा ना येलो ऐड कर दो, और येलो थोड़ा सा ज़्यादा करना, अगर हम एग्जैक्ट लेते हैं ना तो थोड़ा सा ज़्यादा करते हैं तो वो आपका वार्म अंडरटोन में आ जाएगा। अब नेक्स्ट देख लेते हैं कि सपोज़ करें कि ना तो आप ना एक एक अंडरटोन होती है ऑलिव अंडरटोन, ना तो वो वार्म होती है ना वो कूल होती है, ठीक है, ऑलिव अंडरटोन। अब इस केस में आपको अगर जो foundation Mixing कर ली, आपके पास जो foundation, मान लीजिए कि आपके पास एक न्यूट्रल foundation है और आपने क्या करना है, आपने इसे ऑलिव का बनाना है, या तो आप उसमें ब्लू और येलो दोनों थोड़े थोड़े मिक्स कर दो, दोनों pigment मिक्स कर दो, या तो ये हो सकता है। या फिर आपने क्या ले लेना है, आपने सिर्फ ग्रीन लेना है, ठीक है, ग्रीन pigment, क्योंकि जब ब्लू और येलो मिलते हैं ना तो ग्रीन pigment बनाते हैं। तो आप क्या करोगे, या तो आप डायरेक्टली एक ग्रीन pigment ले लें और डायरेक्टली ऐड कर दें, तो वो आएगा ऑलिव का, ऑलिव अंडरटोन वालों के लिए। तो इस तरह से आप जो है वो मिक्सिंग करो। मैं अगर पिछली क्लास ज़रूर देखो जो मैंने रूल बताया था, वार्म प्लस वार्म वार्म बनेगा, वार्म प्लस कूल न्यूट्रल बनेगा, कूल प्लस वार्म भी न्यूट्रल बनेगा, ठीक है। और अगर वार्म में डबल कूल डालेंगे तो वो कूल बनेगा, तब वो न्यूट्रल नहीं बनेगा। जब वार्म में कूल कलर ऐड करते हैं तब वो न्यूट्रल बनता है, अगर वार्म में डबल कूल ऐड करते हैं तब वो कूल बनता है। पिछली क्लास में बहुत अच्छे से इस रूल को बताया गया है, तो इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान में रखें। तो इसी के अकॉर्डिंग आपको मिक्स करना है। आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि जो foundation आप मिक्स कर रहे हो वो वार्म है या कूल है, और जिसमें मिक्स कर रहे हो वो वार्म है या कूल है। आप दोनों को मिक्स करोगे तो आपको एक शेड मिलेगा, ठीक है। वार्म और कूल को मिक्स करोगे तो न्यूट्रल मिलेगा, और न्यूट्रल मिला तो आपका क्लाइंट किस अंडरटोन का है वो अंडरटोन के अकॉर्डिंग pigment ऐड कर दो, आपको आपकी शेड मिल जाएगी, एग्जैक्ट शेड मिलेगी। तो इस तरह से हम foundation को मिक्स करते हैं। ज़्यादातर जो आपके पास जो क्लाइंट होंगे ना वो मैक्सिमम वार्म अंडरटोन में ही होते हैं, थोड़े इंडिया में, यानी कि जो थोड़े जहाँ पे गर्मी होती है वहाँ थोड़े वार्म अंडरटोन में ही होते हैं, कूल में कम होते हैं। जहाँ पर ठंड होती है वहाँ कोई कोई कूल होता है, क्योंकि इंडिया का एटमॉस्फेयर ऐसा ही है कि यहाँ पे वार्म अंडरटोन के ज़्यादा मिलते हैं, कूल के कम ही मिलते हैं। तो और सपोज़ एक चीज़ और है कि मान लो जो आपके पास एक फेयर foundation है लेकिन आपके पास ना कुछ और नहीं है, मतलब कि आ, उसको करेक्ट करने के लिए कोई दूसरा foundation नहीं है। अगर आपके पास contour है ना, जिस तरह की ये contour है, ये देखिए कितनी डार्क शेड्स हैं, है ना, ये वाली कितनी डार्क शेड है, ये शेड ऐड करके थोड़ी सी ऐड करोगे ना आपके टोन का foundation जो है वो प्रिपेयर हो जाएगा। इस तरह से ऐड करना है। सो फ्रेंड्स, ये हमारी जो है थियोरेटिकल क्लास है कि foundation Mixing, ये प्रैक्टिकल भी हम नेक्स्ट में देख लेंगे कि किस तरह से मिक्सिंग करनी है, वो भी हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। So friend, I hope so कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो thank you video देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hair style में सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you friends, good bye.